गुलाम रसूल बलियावी जडियों के नेता है उन्होंने एक बड़ा बयान दिया है उन्होंने कहा है कि देश को एक जन क्रांती की जरूरत है दलित, शोषित और अल्प संख्यकों की नजर नितीश कुमार पर है क्योंकि सम्विधान के मूलियों की रक्षा वही कर सकते हैं अगर बाकी दल निजी स्वार्थ छोड़कर एक मंच पर आ जाएं तो जन क्रांती हो सकती है तो ये आवाज उठाई है गुलाम रसूल बलियावी रे नितीश कुमार के बारे में कहा है कि बूरे देश में जो सोषित हैं और अल्पसंख्यक हैं दलित हैं उनकी नजर निती नितीश कुमार के नाम पर सभी दल एक मत होंगे ये बड़ा सवाल है जिस तरह से कह रहे हैं गुलाम रसूल बलियावी रे आदर्श हैं हमारे जैप्रकाश जी और उस आदर्श का जो एक बेहतर मोडल है देश में वो माननी नितीश कुमार हैं किसी जाती किसी धरम किसी जो बेरोजगार है वो इस वक्त ढूंड रहा है वो हमारा जैप्रकाश कहां है जो फिर से एक मरतबा जन करांती का की याद ताज़ा करा दे हैं समाज में देश में भाई चारा प्रेम संबिधान सबकी सुरक्षा के साथ देश को गोल बंद रखना तो फिर एक सिक फिर एक तिगत जो समझ है कम समय के राजनीत में वो ये है कि आज का जैप्रकाश मानने नितिश कुमार जी है गुलाम रसूल बरियावी का ये बयान जाहिर तो पर अब चर्चा का विश्य है उन्होंने कहा है कि देश को एक बार फिर से जेपी की जरूरत है जो एक संपूर्ण क्रांती फिर से देश में हो और इस बार उन्होंने कहा कि जेपी जो अगर दिखते हैं वर्तमान में तो प्रकाश की जगह अगर कोई ले सकता है तो वो नितीश कुमार हैं हमारे साथ इस वक्त स्वपनिल सी मीडिया समवादाता दिल्ली से जुड़े हुए हैं और उनसे बात करेंगे इसके लावा पटना से भी हमारे साथ शैलेंद्र जुड़े हैं राजनितिक संपादक हैं पॉ वायद चलती रही है और ये जेडियू में बहुत समय से चल रहा है ये जो बयान ऐसे समय में आया है कि जेपी से तुलना करके कहना कि जैप्रकाश नारायन की जगह नितीश कुमार ले सकते हैं और सभी दल अपना-पना स्वार्थ छोड़ें और नितीश का नेत्रित्व स् पर रॉप में उनका नाम सजाया था कई बार ये बाद कह कुके है गुलाम रसूल वल्यावी लेकिन इस बार वो नए बात कह रहे हैं कि जन्कलान्ति की ज़रूरत है लेकिन अब सवाल ये है क्या हालाथ है49 चीजें हैं और किस अवस्था में जनक्रांती हो सकती है क्योंकि जो इस्थितियां हैं अभी अभी हालवी में चुना हुए है और देश में एक स्थाई सब्सक्राइब आपको रूपना चाहूंगा तर असल हमारे साथ प्रेम रंजन पटेल जुड़ गया है इस वक्त बीजे बलियावी जिस तरह से पिछले कुस दिनों में जैसे कुछ कहते हैं कि बो लोग आरूप लगाते हैं कि बीजेपी में भी गिरेराज सिंग वगरे कुछ नेता हैं जो घटबंधन के खिलाप बोल जाते हैं वैसे ही गुलाम रसूल बलियावी साहब भी है जो कई बार बोलत है जनकामती तो 2004 में आया और तो पूरी बहुमस से ज़्यादा अधिक सीटों से और लोगों ने फिसे ने मोदी को परण मंत्री बनाने का काम किया जनकामती था इसिंग देते लंबे एर्शे के बार किसी सिंगल पार्टी को 50% से ज़ादा मताया है और एक पार्टी को लगातार दूसरी बार बहुमत देने का क्राम किया है और सबसे बड़ी बात है कि बैए बलियावी जी को ये बता दूं कि हमारी NDA की सरकार चल रही है दिल्ली के अंदर में और विहार में चल रही है हमारे देश में इसलिए ये बात कहिए ना कि BJP के भी कुछ नेता बोलते हैं लेकिन वो व्यक्तिकत तोर पर नाराजगी हो सकती है किसी के नितीश कुमार से या नरेंद्र मोदी से लेकिन बलियावी साहब जो शब्द बोल रहे हैं वो जाहर तोर पर विरोधियों की भाशा बोल रहे हैं वो कह रहे हैं कि सम्विधान की रक्षा की जरूरत आ गई है और ये रक्षा सिर्फ नितीश कुमार कर सकते हैं यानि परोग शुरूप से वो सीधे केंदर पर सवाल उठा रहे हैं कि सम्विधान खत्रे में है पर्षण करने का काम क्या है रहे हैं देखें आप हमारे साथ बने रहे हैं जरा विपक्ष बलियावी साहब के बयान को कैसे ले रहा है मृतिवधियों जी आपका भी स्वागत है देखें सब्सक्राइब कर दो आपको वी आरजेडी के में परवस्ता नहीं हूँ जी परवस्ता आप ये दिखा नहीं दूनाया गया है जिए हम दो मिसका दुखें जी चलिए ठीक है मैं बता रहा हूँ कि बलियावी साहर ने जो बयान दिया है ये बयान देर आये है पुस्ता है अगर ये ही बात हम लोगों ने पहले भी कहा है हमारे नेसा ने पहले भी कहा है ति अगर सब लोग एक जूप होते हैं विचारधारा के लोग तो सबका स्वाज़त है ने तो बलियावी साहब के इस बयान का आप स्वागत कर रहे हैं अपना स्वार्थ छोड़े और नितीश कुमार का नेतरत विकार करें नितीश कुमार ही जैप्रकाश नारायन की जग़ा ले सकते हैं कि आज के समय में आप नित्रत उस्विकार करें तब आपके साथ मन्च साजा करने को तयार है बढ़ाएं लेकिन इनको यह तो बता रहे हैं चलिक तो निकले ठीक है ठीक है ठीक पटेल साब बस चोटी सी टिप पढ़ी आपसे ये कह रहे हैं कि पहले बीजेपी का पाला छोड़े तब नेतर्थों पे चर्चा होगी, लेकिन बलियावी साहब चाहते हैं कि पहले ही नेतर्थों तय हो जाए बन गया है सियासी तोर पर कि उन्होंने कि क्यों कहा है कि अगर सम्विधान की रक्षा करनी है तो नितीश कुमार को आगे आना होगा और नितीश कुमार पर देश के शोशित प्रिड़ेत डलेत अलप संख्यांकों की नजर है और फिर से हम चलते हैं शैलेंद्र अपनी बात फिर हम एक बार दिल्ली चलेंगे स्मुफनिल के पास शैलेंद्र जिस तरह की बात कही अभी दौनों ने अटाओउनी और विर दिया है इस समय और इस समय हमको लगता है कि इस तरह के बयान की कोई ज़रूरत नहीं कि जो हालात है देश में की इस्तिर सरकर है और इसकु ले अभी जो वो बात कह रहे हैं उस तरह की ना कोई जनकरांती की जरूरत है ना उस तरह के हालात बने हैं देश में क्योंकि कुछ मुद्धे हैं जिन पर जेडी ओ और बीजेपी की डिफरेंसेज हैं तो वो जग जाही रहे हैं और उस पर लगातार चर्चा होती भी रही तो ऐस जैसे में ये बायान हमको लगता है कि बहुत जरूरी बायान नहीं लगता है बल्यावी का बिल्कुल हम स्वापनिल के बासे स्वापनिल हम तुलना कर रहे थे इसलिए दोनों दोनों के निताओं की जो गटबंधन के खिराफ कई बार बयान देते हैं गिर्राद सिंग बोलते हैं लेकिन वो नितीश कुमार के नित्रत तो पर सवाल नहीं उठाते हैं वो उनके इदे विपक्ष की भाषा है बिल्कुल अभी शेक देखिए जिस तोर पर बल्यावी ने कहा कि क्रांती की ज़रूरत है क्रांती का एक मतलब बदलाव भी होता है तो बदलाव किसके लिए ज़रूरत है लोग किसके फ्रंट पे आएं आप अभी NDA गटबंधन के अंदर हैं तिकेंदर में सरकार है राज जमया बीजेपी एलाइंस है तो ऐसे हालात में क्रांती यानि बदलाव किसके लिए ज़रूरत है कि सीधे तोर पर इशारा है कि उन्होंने पीम कैंडिडेट के तोर पर एक प्रोजेक्शन का काम किया उन्होंने यहां तक कह दिया कि समविधा है कि नितीश कुमार औरिजनल वारिश है और सारे विपक्षी नेताओं को एक तरफ आना चाहिए और एक फ्रंट पर आकर के बात करनी चाहिए तो बहुत एक तरह से कहें पॉलिटिकली उनका समझा हुआ बयान है इसको और समझ में दिया बयान ना माना जाए क्योंकि तमा बयान आने लगे थे लेकिन अब ये बयान मेरे इडाय में बिल्कुल बलियावी का सोचा समझा बयान है और उन्हें सोच समझ कि ये एक सगूफा पॉलिटिकल जो औरा है उसमें रखा है बिल्कुल यानि वो सीधे तोर पर हम कहें कि केंडर में नरेंद्र मोदी के पर नितीश कुमार को खड़ा करने की बात कर रहे हैं जो लगातार पिछले समय से कई दुनों से ये होती रही है फिलाल बहुत-बहुत शुक्रिया आप दोनों का हमसे बात चीत करने के लिए इस मसले पर अपनी बात रखने के लिए तो ये कुल मिलाकर बलियावी ने जो बयान दिया है जे डियू के नेता है और उनका ये बयान ऐसे समय में आया है जब NDA में खटपट की बाते कही जाती रही है